यहां इस मंच पर आदर्णिय राश्पती जी, यूपी की राजपाल आनंदी बेन पटेल और मुख्यमंत्री योगी आदितेनाजी उपस्तित है मुझे भी अपने आप सब देश वास्यों ने देश की सेवा के लिए इतना बड़ा दाईत्वस हो पा है हम चारों लोग किसी ने किसी छोटे गाउं या कस्वे से निकल कर यहां तक पहुँचे है मेरा जन्मभी गुजरात के एक छोटे से कस्वे में हुआ था गाउं की संस्कृति संस्कार और हमारे हां जुड़े संगर्षों ने हमारे जी से जैसे कितने ही लोगों को तनासा हमारे संस्कारों को मजबूत किया यही हमारे लोगतंत्र की ताकत है भारत में गाउं में पैदा हुआ गरीब से गरीब व्यक्ति भी राश्टप्रती, प्रधान मंत्री, राईपाल, मुख्य मंत्री के पद तक पहुँच सकता है लेकिन भाईजों और भेनों आज जब हम लोगतंत्र की इस ताकत की चर्चा कर रहे हैं तो हमें इसके सामने खड़ी परिवारवाद जैसी चुनोतियों से भी सावदान रहने की जरूरत है ये परिवारवाद ही है जो राजनीती ही नहीं बलकि हर शेत्र में प्रतिभाओं का गला गोंडता है उन्हें आगे बढ़ने से रोकता है वैसे साथियों मैं जब परिवारवाद के खिलाब बात करता हूँ तो कुछ लोगों को लगता है कि ये राजनीतिक बयान है मैं किसी राजनीतिक दल के खिलाब बात कर रहा हूँ वैसा परचार होता है मैं देख रहा हूँ कि जो लोग परिवारवाद की मेरी व्याक्खे में सही बैठते हैं वो मुझसे बढ़के हुए हैं गुस्से में हैं देश के कौने कौने में ये परिवारवादी मेरे खिलाप अब एक जुट हो रहे हैं वो इस बात से भी नाराज है कि क्यों देश का युआ परिवारवाद के खिलाप मोधी की बातों को इतना गंबीरता से ले रहा है साथियो मैं लोगों को कहना चाहता हूँ कि मेरी बात का गलत अर्थ न निकाले मेरी किसी राजनितिक दल से या किसी व्यक्ति से कोई व्यक्तिगत नाराजी नहीं है मैं तो चाहता हूँ कि देश में एक मजबूत विपक्ष हो लोग तंत्र को समर्पित राजनितिक पार्टियां हो मैं तो चाहता हूँ कि परिवारबाद के सिकंजे में फसी पार्टियां खुद को इस बिमारी से मुक्त करे खुद अपना इलाज करे तभी भारत का लोग तंत्र मजबूत होगा देश के युवाओं को राजनिति में आने का ज़्यादा से ज़्यादा आउसर मिलेगा खेर परिवारबादी पार्टियों से मैं कुछ ज़्यादा ही उम्मिद कर रहा हूँ इसलिए मैं आपके बीच भी कहूँगा कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम देश में परिवारबाद से जैसी बुराईयों को नपन अपने दे गाउं के गरिब का बेटा गाउं के गरिब की बेटी भी राश्पती प्रदान मत्री बन सके इसके लिए परिवारबादी पार्टियों को रोका जाना बहुत जरूरी है